हेलो, नमस्कार किसान साथियो, मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंंग है और आज में आपके लिए एक खेति से जुड़ी नई वीडियो लेकर रहा हूं इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूँ इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूँ इस गवार की खेती किस तरिके से करें जिससे में ज़्यादा से ज़्यादा इंकम प्राप्त हो गवार की खेती के लिए उप्यो कुछ में कौन सा है गवार की खेती के लिए फसल सकर पनाना क्यों जूरूरी है गवार की खेती के लिए कौन सा बीज का चुनाव करे कौन कौन सी इसकी उन्नत किसमे है किस तरह में बीज का उप्चार करना है और इसके लिए में बीज की मातरा की कितनी जूट पड़ेगी इसकी खेती शिच्चता ऐसे शिच्चतरों में की जाती है गवार की खेती के लिए जल परबंदन का होना बहुत जुरूरी है और इसमें कीट परबंदन और रोक परबंदन भी बहुत जुरूरी है इसके बाद हम इसके कटाई वा कटाई करते हैं के अब हम बात करते हैं किसकी बिजए किसम野 कौन कौन से साथाने रखे जिसके की फिर गौन opposite Constitution को जिससे कि हमें कम क्छिव कम समय में ज्यादा से ज्यादा वसलिकी पाइदावार पराब्त हो जैसी कि में एक अच्छे इंकम पराब्त हो इस व्यूरू को अन् snare कु जूरू दे कि दियुक्त करें चलो चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं को सुषक वह अर्थ-सुषक इलाइकों में होती है यह गरम ओसम की फसल है जिसे बादजरें के साथ मिलाक बोया जा सकता है इसे अरी सबजी के रूम में भी इस्तेमाल किया जाता है खुछ जगों महाराश्टर में लगवग नोएक्टेश्टर में इसकी खेतिक की जा रही है कर्शी विवा के अधिकारियों ने बताया कि पसूँ को गवार खिलाने से उनमें ताकत आती है तुदारू पसूँ की दूद देने की समता में वर्द्धी होती है गवार से गौन्द का निर्मान घुघ्या जाता है गवार गम अन्यक उत्पादों में होता है गौर फली से स्वाधिष्ट सब्जी बनाई जाती है इसका इस्तेमाल दाल दता सूप बनाने में भी विए जाता है गरामिन चेत्रों में यह काफी लोगपीडिया फसल है हेलो नमस्कार मेरे यू-टूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है आज मापको सक्ति वर्दक एक्सिक्स की वर्याइटी के बारे में कुछ विशेशता है बताता हूँ यह सक्ति वर्दक की एक्सिक्स वर्याइटी यह रफन टप वर्याइटी है यह कम पानी और ज्यादा पानी वर्याइटी की फसल है यह कम पानी और ज्यादा पानी में दोनों में अच्छी पैदावार देती है इसके एक पैकट की किमत 400 रुपए के आस पास होती है इसके पैदावार सबसे अच्छी होती है यह गवार बिल्कुल भाइट होता है इसकी पुआई अरियाना वाराजस्तान में सबसे ज़्यादा की जाती है एक एंकड के लिए 3-4 किलो बीज प्रियापत रहता है इ अगर आपको यह वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक, सेर, कमेंट वो इंडियन टेकनिकल फार्मिंग को सब्सक्राइब करें धन्यवाद थथा ऐसी सचत्रों में नंबर 12 खर्पतवार की रोगतां, नंबर 3 तिस दिन गे बाद निराई या गूडाई नमबर 14 तिस दिन बाद सिच्चाई नमबर 15 अजल का परबंदन नमबर 16 कीट वर रोग का परबंदन नमबर 16 इंसेक्टिस साइड वर टोनिक का सप्रे नमबर 17 कटाई फिर कडाई फिर पंडारन ये मुक्हे शावदानिया है जो आमें गौर की फसल में रखनी चाहिए गौर की खेती के लिए उप्यूकत स्मय गौर की खेती खरीब और गर्मी के मोशम में की जाती है काले फसल की वाई के लिए मई महिने का परत्म ख़ाड़ा उप्यूकत समय है यह आप नेरी पानी से भी कर सकते हैं, देरी से बुआय करने पर पैदावार पर परतिकल प्रबाव पड़ता है वर्षा रितुक की फसल की बुआय के लिए जून वाद जुलाई उप्युकत समय है वर्षा रितुक की बुआय कर देने चाहिए बजार में बाजरा की बहुत सी वराइटियां प्लुब्द होती है मई मईने में अगेति वराइटि वाजुन जुलाई में हम पचेति वराइटि या फिर हम समय के उनुशार ही वराइटि का चुनाओ करते हैं कि खेत का चुनाओ इसके बाद हम बाजरा की विजाय के लिए हम खेत का चुनाओ करते हैं अगर पहले उस केत में सरसोगी विजाय की थी तो सरसों के फणों को रोचा वेटर की चाहिता से एक- दो भार अच्छी तरह से जुलाई कर दे ताकि सर्सों के फानों खेत में अच्छी तरह से मिट्टी में मिल जाई फिर आप हैरो की साथा से दो तीन बार अच्छी तरह से जुताई कर दे फिर आप लेजलेवर की साथा से खेत को संतल कर दे अगर खेत पिरानी है तो आप टोटावेटर की सायता से दो तिन बर जुताई कर दे फिर आप हैरो की सायता से उसकी एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे या फिर आप कल्टिवेटर की सायता से एक गहरी जुताई कर दे अगर खेत नहरी है तो खेत को लेजर लेवलवर की शायता से संतल कर दे ताकि खेत की सिचाई अच्छी तरक्षी हो जाई मिट्टी की जांच सबसे पहले अपने खेत की मिट्टी की जांच करवा ले जिससे हमें या पता सब जाता है कि कि यह मिट्टी में कौन-कौन से पहुशक ततो की कमी है वो खेत की मिट्टी किन-किन फसलों के लिए उपयूकत है और इस मिट्टी में कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है जैसे केहू, चन्ना, अरहर, शर्सू, राया, बर्सीन, गन्ना, अलू, मक्का, बाजरा, कपास मिट्टे की जांच से हमें यह पता जल जाता कि इस मिट्टे का पियेच मान कितना है और इसमें कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है पाने की जांच, अगर आप फसल की विजाई के लिए नेरी पानी का इस्तेमाल करते हैं तो यह सभी परकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज का अंकौन सोपति से तब हो जाता है अगर आप टीवल के पानी से फसलों की विजाई करते हैं तो आप सबसे पहले टीवल के पानी की जांस करवा ले अगर टीवल का पानी पीने में मिठा है तो इसमें पानी का पीपियम ज़्यादा हो सकता है और बीज अंकूर्ण के समय यह एक समस्या बन जाता है अगर पानी का पीपे में एक जार से कम है तो यह ऐसे भी परकागी फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बेजगांग कॉन सोपर तिसथ हो जाता है अगर पानी का पीपे में एक जार से जाजा हता है तो इसमें बेजगांग कॉन सही तरीके से नहीं हो पाता है इसलिए पान तैरी पानी का ही इस्तेमाल करना चाहिए खेत की त्यारी वह गुबर की खात अगर आप खेत में गुबर की खात का इस्तेमाल करते हैं तो आठ से दस टॉल डी एक अंकट के लिए प्रयापत रहती है गुबर की खात जमिन में अच्छी तरह भी खायकर जमिन को सुमतल कर देन चाहिए जिसका प्याच मान साड़े साथ से साड़े आठ तक हो वहीं पर गवार के खेतिये असानी से की जा सकती है गवार के लिए एक जुताई मिल्टी पलटने वाले हल या डिसक हैरो से क्रोश जुलाइ जुताई कर पाटा लगा देना चाहिए इसके उपरांत एक खेत में खर्पतवार कम पनपते हैं गवार पसल के लिए जलवायू गवार एक सुका सहन करने वाली गरम जलवायू की पसल है यह उन्च हैतरों में असानी से उगाया जा सकती है जहां पर ओसित गवार सिकवार साथ 30 से 40 सेंटीमेटर तक होती हो विज्जों के अंकून वा में फूल वया फलियों का निवान के वर्क खरीब के मौसम में ही होता है अत्यदिक बारिस वर्साथ ठंड को यह सैन नहीं कर पाती है जिन छेतरों में अत्यदिक गर्मी पड़ती है पंतुस हिचाईगिस विद्दा उपलब्ध है वहां पर गवार की खेती से बरपूर पै खरीब के गरम और आदर जल्वाईयों के कांड़ पैड़ों के वर्दी बहुत अच्छी होती है सर्दी के मौसम में इन फसलों के तिलाब दैग नहीं होती है यह फसल सभी परकार के मिट्टी में उगाई जा सकती है अच्छे जल्म निकास वाली मद्यम से भारी मिट्टी म के नाम से भी जाना जाता है किसे निश्चित भूमी में निश्चित समयबारी फसलों को लगाता रदल बदल कर वोना ही फसल चकर कराता है फसल चकर का मुद्देश्य किसी भी तरह के पोद्दे के लिए भूमी में मुझूद पोशक दतों के इसलुपियों किसे भूमी की Beauty और जिविक सित्ति में संथूरत बनाये रखना हुता है लगाता पॅसरार अपनाँ से प्ल्चानबाई लगता है लुगातार पृम्मी से लगातीर बूमी से लगताम अच्छी फूसल ले सकते हैं और इसके पनाने से खेत की उरुख सकता भी बनिये रहती है जबकि एक ही फसल को लगाता रुगानी से किसान भाईयों को फसल की कम उपज मिलती है और एक ही फसल को खेत में लगाता लगाने से मिट्टी में बीजनित और मर्दा जनित रोग भी बढ़ जाती है जिसके करण ब अब दोर्ल के भी पेजने वारी छोटी प्योग मित्र केतं नश्ट हो जाती है और दुर दिर बंजर रूप करने लगती है। फसल चक्कर के फाइद California Adapt यूद भूब में अमलिया और सारी गूंट पो शकतत्तों चूर जयूइक संटूलित रधती है। फसल चक्कर बनाने चूर्ण किटू और वीजनित रोग नहीं लगते है जिस से मिट्टी दुश्ची तोने सें बचती है फसल चक्र अपनाने से फसलों में रोग भी काफी कम ही देखने को मिलती है जिसकी वज़य से किसान बयु दौबारा रसनेक दोयां उपर किया जाना हमाणाओ करheldा कर्ची भी कम हो जाता है कि दोरान के फाउने भ भली वाली फ़सलों के बहुपे फ़ेत में नाइट्रोजनни पूर्टी ने पूर्टी बनी रहती है फ़सल्चक्र अपनाने पीजे फिल सब्सक्र कोने में खर्पतवार कमीडेखने को मिलते हैं किसी भी विशेश रोग के लगने पर उस फसल को लगातार खेत में नहीं उगाना चीए। जिन फसलों की जड़े अधिक गराय में जाते हैं उन्हें उगाना चीए। नाज फसलों के उगाने के बाद दो से तिन साल में एक बार दने लनी फसल को जुरूर उगाना चीए। परना होता है जो वराइटि अच्छा उत्पादन देती हो जिसका उत्पादन जादा से जधा हो नहीं जादा हो और उसका बहुत ज्यादा मघव और उसका बहुत ब्रौब की एक बड़ी एक्क्वालिटी का बीजी, तमेका अच्छा उत्पादन और मुनाफ़ा दे सकता है। बीज की उनत्किसमें, गवार की उनत्किसमें, बजार में गवार की कई उनत्किसमें देखने को मिल जाती है। जिनें चारे दाने और अरीफलियों के दार पर तीन बागों में बाटा गया है, उननत किसमें इस प्रकार है, दानों के लिए उननत किसमें अजजी 365, अजजी 563, 220, अरीफलियों तो उननत किसमें IC 83, M 83, पुसा मौसमी, अरेचारे के लिए उननत किसमें, ये मुख्यत अरेचारे के लिए उननत किसमें की जाती है, बंदेल गवार 3, गवार करनती, बंदेल गवार 2, गोराट 80, बंदेल गवार 1, अगर आप पैदावार के लिए उननत किसमें का ही चुनाव करना चाहिए, अगर आप अरेचारे के के लिए उपयोग करते हो तो अरियों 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 के आप रेचारे के लिए फसल का उपयोग करना चाहते हैं, तो सोड़ा से सतरा किलो पीज परतियंकर की जूर्ट होती है, इन विजो को खेत में लगाने से पहले उन्हें कैप्टान या बावस्टिन की उच्छित मातरा में उप्चारित कर लिए, ताकि विजो को आरमें सबसे पहले हम फंगिसाइड से बीज को उप्चारित करते हैं, फिर इन्सेक्टिसाइड से बीज को उप्चारित करते हैं, फिर आज जो भी हम कल्चर से हम उप्चारित करते हैं, फंगिसाइड को उप्चार करने का मानुदे से, फंगस की बिमारियों की रोक्थाम के से उपचारित करने का मुख्या उद्यस्या दिमक जैसी रोक्ताम के लिए किया जाता है और आज जोबियम कल्चर का प्योग खेत में जिवानों की संख्या बढ़ाने के लिए प्योग किया जाता है जिससे खेत में जिवानों की संख्या बढ़ जाई जिससे कि एक अच्छी प्राप्त वोगार फसल में खादे हो उर्वरक गॉर दलानी फसल होने के का नाइट्रोजन की कुछ आपरती वात्तावरं की नाइट्रोजन को जोड़ों में उपसित पांट और एकतर्त की लिए जाती है लेकिन फसल की पावरेम्बी कवस्ता में पॉसक तत्तों की पूर्ति में डाल देनी चाहिए इसके तरित गवार की विजाई को बुवाई से पहले राजुबियम कल्चर की 600 ग्राम मातरा को एक लेटर पानी वबाद डाइसोग्राम गुड के गोल में 15 किलोग्राम भी उसको प्चारित कर चाहा में शुका कर बोना लाब दयाक रहता है खेत की ते बुवाई की विद्धि अधिक पैदावार के लिए गोवार की बुवाई हमेशा पंक्तियों में करें बुवाई हलके कुंडों में अथा सीडर की साहिता से करें कुडों में पोदों की जुडों के पास वर्षा जल से भी अधिक संग्रित होता है जिससे पैदावार अधि बॉमी में प्रियापत मात्रा में नम्य रहनी चीए जिससे बीज का जम्माव प्रियापत मात्रा में अगर आपने नेरी चत्र में विजाई किया है तो आप इसकी मेड मना दे फिर आप इसमें खरपतवार नेंत्रन के लिए पेंडा में लेदीयां 30% EC का 50-500 mm को डाइसोलेटर पानी में मिलाकर इसका छुटकाओ कर दे जिसे की केद में खरपतवार नहीं होगे खरपतवार नियांतर गवार की फसलों को खरपतवारों से पूर्ण तया मुक्त रखना चीए खरपतवार निकल जाते है जिसमें जंगली जूट जंगली चरी वद दूब गास परूँक है गवार की फसलों में समासमा पर निराई गुडाई करके खरपतवारों को निकालता रहना चीए इससे पुद्ध की जोड़ों का विकास भी अच्छा आता है और जोड़ों में वायू संचार भी बढ़ता है दाने वाली भसल में बैसालिन एक के लोग पर ती एक्टेर के दर से खेत में बुवाई से पूरों मर्दा की हो बिजाई के 30 दिन बाद खेत में खरपतवार उग जाते हैं जिस खरपतवार उगने के बाद हमें उसकी निराई या गुड़ाई आच्छे कर देनी चाहिए निराय गुडाय करने के बाद अगर खेत की सिचाई करनी है तो 30 दिन बाद हम खेत की सिचाई कर सकते हैं जल परबंदन अगर खेत में पानी का बराव ज़यदा हो सकता है तो हमें उसके जल निकासी का परबंद करना चीए क्योंकि गुआर की फचलों में ज़्यादा पानी की जूट नहीं होती है गवार की फसल में कीट वरोग प्रवंदन दिमक फसल के पोदों की जोड़ों को खाकर ये नुक्सान पुचाती है बॉआई से पहले अंतिम जुताई के समय खेत में क्यून फोस एक पाइंट पांच पत्ति सतिया कलोरिफाइस पाउडर बिश से पचिस किलो परती एकटेर की दर से भूमी में मिलाने चाहिए बॉने के समय बीज को कलोरिफाइस किटनासक की दो मिली लेटर मातरा से पत्ति किलोग्राम बीज की दर से पचार कर बोना चाहिए नमबर दो कातरा इस कीट की लट पारंबे का वस्ता में फसल के पोदों को खाकर नुक्सान पुचाती है इसके नियंतरन के लिए खेत के आस पास पाई रहनी चाहिए तथा खेत में प्रकॉप होने पर मिथाईल पैराथियोन या क्यूनोल फास एक पाइंट पास पत्ति से चून की 20-25 किलोग्राम आतरा पत्ति अकड़ की दर से बुरुकनी चाहिए मोहिला या किट पोदक के कमल भागो का रश्चुक्स पर फसलों को आनी पुचाते है इसके नियंतरन हत्तु मोनो कोड़ोट फास आदा लिटर अतरा को 500 लिटर पानी के गोल में मिला कर चुटकाओ कर देना चाहिए इन किटों के नियंतरन के लिए ट्राइजोफोस या मेला थ्यान की एक लिटर मातर रखो पानी में गोल बना कर पत्ति एक्टर की दर से चुटकाओ करना चाहिए एक्ट्रियर बलाइट या गोर की बहुता निकर बिमारी है इस बिमारी के उपर गोल अकार के दब्बे बनते है इस बिमारी के नियंतरन है तो रोग रोधी किसमों का उगाना चाहिए बीज को 2 ग्राम से ट्रेप्टो सैक्लिन से परतिकलो बीज की दर से उपचारीत करकर बोना चीए छाचिया इस रोग के कांड पोद्य के उपर स्पेद रंगे पाउडर का आवरन बन जाता है इस रोग के नियंतरन है तो 25 किलोग्राम गंदक जोनी या एक लेटर कैरत थेन को पचास चो लेटर पानी में गोल बनाकर पत्ती एक्टर की दर से बुरकाव करना च हलती है इस बिमारी के कांड पोद्य अचानक मर जाते है इस बिमारी की रोग भुवाई के 30 से 40 दिनों बात खेत में फुटाओ बढ़वार फुलों की संक्या में जबरदस्त वद्दी करने के लिए हमें पलानो फिक्स वाकल्टार जैसे टोनिक का इस्तेमाल करना चीए इस के लिए हम मौनो क्रोटोफास या इंडिकलोराइड या टाटा का आसा टाप जैसे दुवाई यह का चटकाओ करना चीए अन्य के टवाई रोग के लिए आप अपने नजदी की डोक्टर से भी संपरक कर सकते हैं इसके बाद जैसे ही पसल की कटाई शुरू हो इसके बाद ह कर देना चाहिए अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आए तो इस यूडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक स्केर इंडियन टेक्निकल फर्मिंग को स्ट्राइक करें रन्यावाद प्रिपदवार